नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों bihar ssc के लिए अप्लाई किए हैं और अच्छा से तैयारी करना चाहते हैं जीके जीएस का, तो आप जो है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपको इस चैनल पे कंटिन्यू जीके जीएस का और जो है करंट अफेयर्स का वीडियो आते रहेगा और एग्जाम तक एक धमाका तैयारी आपका जो जीके जीएस का करवा देंगे। ओके, तो दोस्तों चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी जो है दोस्तों हम आपका जो 25 क्वेश्चन का ला रहे हैं सेट, लेकिन, अ, ये जो है धीरे धीरे करके आपका जो 50 क्वेश्चन पे जाएंगे और आपका ये कंटिन्यू आते रहेगा। अ, मतलब जैसे कि इंटरवल, अ, एक दो दिन का बीच में कभी-कभी हो जाता है, अ, लेकिन आपका ये, ये जो है टेस्ट सीरीज, अ, हमेशा आते रहेगा, जिससे आप अपना जो प्रैक्टिस करते रहें जीके जीएस के क्वेश्चन पे। ओके, तो दोस्तों चलिए हम लोग जल्दी से शुरू करते हैं और आप सभी के लिए एक स्टैटिक जो है ये जीके का हम ये स्पेशल जो है चैनल बना रहे हैं, उस पर ओनली आपका जो स्टैटिक जीके डालेंगे, अ, जिससे आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प हो सके। ओके, तो दोस्तों आइए जल्दी से हम लोग ये 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट बना लें और आप लोग, अ, कमेंट्स करके भी बताइएगा कि आपको 25 में कितना सही हुआ। ओके, तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, चीनी यात्री हेनसोंग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो आपका ऑप्शन है तक्षशिला, विक्रमशिला, मगध और अंतिम ऑप्शन है नालंदा। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चीनी यात्री हेनसोंग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था। और ये आपका जो है किस राज्य में है? बिहार में। ओके, चलिए अगला देखें क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान मुख्यमंत्री बनने से पहले किसके सदस्य थे? तो आपका ऑप्शन है राज्यसभा का, पंजाब विधानसभा का, लोकसभा का और अंतिम ऑप्शन है विधान परिषद का। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भगवंत मान मुख्यमंत्री बनने से पहले क्या थे? तो वो जो है लोकसभा का सदस्य थे, यानी कि सांसद थे। ओके, हाँ, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर 3, वर्तमान में महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन हैं? तो आपका ऑप्शन है, अ, एस श्रीधरन, आनंदीबेन पटेल, भगत सिंह कोश्यारी और अंतिम ऑप्शन है आर एन रवि। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, भगत सिंह कोश्यारी जो है अभी महाराष्ट्र के वर्तमान में राज्यपाल है। ओके, और जो है ये दोस्तों ये हम आपका जो है टेस्ट सीरीज मिक्स करके भी लाएंगे, जैसे कि मिक्स क्वेश्चन आपका जो है करंट अफेयर्स, जीके जी जो भी रहता है, और चैप्टर वाइज भी डाल रहे हैं, मतलब जैसे कि किसी की मतलब जैसे कि, अ, हिस्ट्री के ही कोई, अ, ये टॉपिक से पूरा आपका रहेगा क्वेश्चन, ज्योग्राफी से ही रहेगा, इकोनॉमिक्स से रहेगा, साइंस से रहेगा, मतलब, अ, हर तरह का आपका इस पर आते रहेगा, लेकिन कंटिन्यू रहेगा टेस्ट सीरीज। ओके, हाँ, मतलब चैनल के साथ साथ आपका ही जो एक टेस्ट सीरीज आपका हमेशा आते रहेगा। ओके, चलिए अगला देख लें चौथा नंबर, राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति जिम्मेदार होता है? ऑप्शन है विधानसभा के प्रति, विधान परिषद के प्रति, राज्यपाल के प्रति और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? राज्य के मंत्री परिषद किसके प्रति जिम्मेदार होते हैं? विधानसभा के प्रति जिम्मेदार होते हैं। ओके, और आपको ये कहा था कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति जिम्मेदार होते हैं? तो लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होते हैं, सामूहिक रूप से, है ना। सामूहिक रूप कहने का अर्थ हुआ यह कि, अ, एक भी मंत्री कुछ भी गड़बड़ किया और उसके खिलाफ ये आपका जो है लोकसभा में कोई अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो सभी के सभी मंत्री परिषद को इस्तीफा देना होगा, यानी कि आपका जो है सरकार गिर जाएगी। ओके, हाँ, तो आपका मतलब, अ, अ, यही हाल, अ, राज्य में भी होगा। राज्य के कोई भी मंत्री के खिलाफ विधानसभा में, अ, अविश्वास प्रस्ताव यदि पारित हो जाता है तो सभी के सभी मंत्री को इस्तीफा ये देना पड़ेगा, यानी कि जो सरकार गिर जाएगी। ओके, हाँ, तो, अ, इसलिए कहा जाता है कि सामूहिक रूप से जिम्मेदार होती है। चलिए पाँचवा नंबर क्या है, रक्त के स्कंदन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो आपका ऑप्शन है ए डी ई के। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? रक्त के स्कंदन के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? Option D vitamin K. Okay, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए अगला देखें, छठा नंबर, ये एशियाई जंगली गधा कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन है कच्छ का रण, काजीरंगा, रणथंभौर, पेरियार। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ये एशियाई जंगली गधा कहाँ पाया जाता है? ऑप्शन ए कच्छ के रण में। ओके, ये आपका कहाँ है? कच्छ का रण गुजरात में। ओके, चलिए अगला देख लें, सातवां नंबर, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा साधारण रूप में कैसे व्यक्त की जा सकती है? वो जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि जो रेखा होता है उसको हम लोग ये किस नाम से जानते हैं, इसको जो कैसे व्यक्त की, की जा सकती है? तो आपका ऑप्शन है यह भूमध्य रेखा है, यह 180 डिग्री देशांतर है, यह 90 डिग्री पूर्व देशांतर है, यह 0 डिग्री देशांतर है। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, यह 180 डिग्री देशांतर है। ओके, हाँ, तो यह अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है? 180 डिग्री देशांतर है। ओके, चलिए अगला देख लें, आठवां नंबर। आठवां नंबर क्या है? उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के दौरान भारत का रक्षा मंत्री कौन था? तो दोस्तों ऑप्शन है R N Thapar, Jagjivan Ram, V K Krishna Menon और अंतिम ऑप्शन है गोविंद वल्लभ पंत। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C, V K Krishna Menon जो थे उस समय भारत के रक्षा मंत्री थे और भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। ओके, चलिए अगला देख लें, क्वेश्चन नंबर नौ, चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? तो आपका ऑप्शन है देववर्मन, विष्णुगुप्त, रामगुप्त और अंतिम ऑप्शन है ब्रजेश्वर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चाणक्य का जो चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु थे, है ना, चंद्रगुप्त मौर्य को एक योद्धा मतलब जैसे बनाने के लिए, एक जो है राजा बनाने के लिए उन, उसमें चाणक्य का हाथ बहुत बड़ा हाथ है ना। तो ये चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विष्णुगुप्त। ओके, चलिए अगला देख लें, अगला आपका क्या है क्वेश्चन नंबर दस करंट अफेयर का क्वेश्चन है, बहुत ही वीवी है। चलिए क्वेश्चन क्या है, भारत का पहला राष्ट्रीय सामुद्रिक सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? और इसको मतलब जैसे इंग्लिश में कह सकते हैं नेशनल मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर कौन बने हैं? तो आपका ऑप्शन है S K Sinha, S Somnath, G Ashok Kumar और अंतिम ऑप्शन है दीपक मल्होत्रा। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? भारत का पहला राष्ट्रीय सामुद्रिक सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? ऑप्शन सी जी अशोक कुमार बने। ओके, हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा से ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ये ग्यारह नंबर क्या है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? ये ऑप्शन है राजा राममोहन राय, दयानंद सरस्वती, महात्मा गांधी, लोकमान्य तिलक। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राममोहन राय थे। ओके, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर क्या है, ग्रांड कैनियन किस नदी में है? तो आपका ऑप्शन है कोलोराडो, कोलंबिया, ये ओहायो, मिसिसिपी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ग्रांड कैनियन किस नदी में है? ऑप्शन ए कोलोराडो नदी में है। ओके, चलिए अगला देख लें क्वेश्चन नंबर तेरह। चलिए तेरह नंबर क्या है कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? तो आपका ऑप्शन है जहांगीर, हुमायूं, औरंगजेब, अंतिम ऑप्शन है अकबर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी अकबर। ओके, चलिए अगला देख लें चौदह नंबर। ये चौदह नंबर क्या है दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है? तो आपका ये ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, असम, महाराष्ट्र, अंतिम ऑप्शन है कर्नाटक। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सबसे ऊंचा जलप्रपात आपका ये कर्नाटक में है, जो कि गरसोप्पा के नाम से प्रसिद्ध है। गरसोप्पा कहिए या फिर जोग कहिए, है ना, ये आपका कर्नाटक राज्य में शरावती नदी पर है। ओके, हाँ, तो अच्छा से इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्या है, नींबू के रस में पीएच का मान कितना होता है? तो आपका ऑप्शन है सात के बराबर, पूर्वानुमान संभव नहीं है, सात से कम, सात से अधिक। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? नींबू के रस में पीएच मान कितना होता है? तो दोस्तों इसका सही जो आंसर होगा वो सात से कम है ना। चलिए अगला देख लें सोलह नंबर।
निम्न में से दिल्ली का कौन सा प्राचीन स्मारक विश्व धरोहर स्मारक नहीं है? तो आपका ये ऑप्शन है लाल किला, जंतर मंतर, हुमायूं का मकबरा, कुतुब मीनार। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली का कौन सा प्राचीन स्मारक विश्व धरोहर स्मारक नहीं है? तो ऑप्शन बी जंतर मंतर। ओके, चलिए अगला देखें, सत्रह नंबर, ओजोन छिद्र के लिए कौन उत्तरदायी है? तो आपका ऑप्शन है C O two, S O two, O two, C F C. तो दोस्तों ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है और फेमस भी है, बहुत ज़्यादा आपका जो एग्जाम में मतलब आते भी रहता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा C F C, chlorofluoro carbon. Okay, है ना। चलिए अठारह नंबर देखें, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी पश्चिम घाट में से निकलती है? तो आपका ये ऑप्शन है घग्गर, कृष्णा, दामोदर, अंतिम ऑप्शन है सोन। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिम घाट से कौन सी नदी निकलती है? ऑप्शन बी ये कृष्णा। ओके, चलिए अगला देख लें, उन्नीस नंबर क्वेश्चन। उन्नीस नंबर क्या है? मेरियाना ट्रेंच, मतलब आप इसको ये भी लिखता है कि मेरियाना खाई किस महासागर में स्थित है? तो आपका ऑप्शन है अटलांटिक महासागर, ये प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अंतिम ऑप्शन है दक्षिणी महासागर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी प्रशांत महासागर में है मेरियाना खाई। ओके, चलिए अगला देखें, question number twenty, gaming app A twenty three का ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो आपका ऑप्शन है आमिर खान, शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, अंतिम ऑप्शन है एम एस धोनी। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B Shahrukh Khan. Okay, चलिए अगला देखें, इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर क्या है? मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो आपका ऑप्शन है टिबिया, ट्रेपेजियम, स्टेपीज, जांघ की हड्डी। तो दोस्तों सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपीज, जो कि कान में होती है, है ना। चलिए मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी है। अगला देखें ट्वेंटी टू, भारत में आर्थिक सुधार नीतियाँ किस वर्ष में प्रारंभ हुई थी, मतलब की गई थी? तो आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इक्यानवे और अंतिम ऑप्शन है दो हज़ार एक। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में आर्थिक सुधार नीति आरंभ की गई थी। ओके, चलिए अगला देखें ट्वेंटी थ्री, चोल वंश भारत के किस भाग में अधिकतर शासन करते थे? तो आपका ऑप्शन है पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चोल वंश आपका दक्षिण भारत में राज करते थे। ओके, चलिए अगला देख लें चौबीस नंबर, महासागर की परपट्टी मुख्यतः ये सिलिका और डैश की बनी है। सिलिका और किसकी बनी होती है? तो आपका ऑप्शन है मैग्नीशियम, लोहा, मैग्नीज, सल्फर। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? महासागर की परपट्टी ये सिलिका और मैग्नीशियम की बनी होती है। ओके, हाँ चलिए पच्चीस नंबर क्या है दोस्तों, ये सरिस्का और रणथंभौर निम्नलिखित में से किसका सुरक्षित स्थान है? तो आपका ऑप्शन है सिंह, हिरन, बाघ, भालू। ये जो राजस्थान में है दोस्तों, ये सरिस्का और रणथंभौर किसके लिए सुरक्षित स्थान है बताइए। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, बाघ के लिए सुरक्षित स्थान है। ओके, तो दोस्तों आपका ये हुआ टोटल पच्चीस बाय पच्चीस क्वेश्चन है ना। तो ये आप लोगों को ये पच्चीस में कितना सही हुआ यदि आप लोग कमेंट करके बताना चाहते हैं तो बताइए। पाँच, दस, बीस है ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब जैसे धीरे धीरे तैयारी और मतलब जैसे आज आपको इसमें से पाँच क्वेश्चन आ रहा है, धीरे धीरे तैयारी करते रहिएगा तो दस पे जाइएगा, पंद्रह पे जाइएगा, बीस पे जाइएगा, और मतलब एक दिन आएगा जो पच्चीस में पच्चीस आपको आएगा। ओके, तो बस तैयारी को कंटिन्यू रखिए, मतलब जैसे हिम्मत मत हारिए कि बस हो गया, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है तो उस पर फोकस करिए, उस पर जो है तैयारी करिए, उस पर जो है टाइम दीजिए। आपका जो सब्जेक्ट में आप थोड़ा वीक हैं, कमज़ोर हैं, आपको लगता है कि ये थोड़ा सा मेरा अच्छा नहीं है, आपका जो जीके जीएस सही नहीं है, तो धीरे धीरे करके मतलब जैसे ये, ये एक बार में अच्छा से नहीं होगा, ये मतलब जो है वो एक से दो महीना का नहीं होता है जीके जीएस, इसमें आपको अच्छा खासा जो है टाइम ये, ये देना पड़ता है। धीरे धीरे दीजिए टाइम, एक सीक्वेंस से आपका अच्छा एकदम हो जाएगा जीके जीएस, और एग्जाम में आप जो है हल्का मचा के आइएगा। ओके, हाँ, आपका जैसे पच्चीस रहेगा क्वेश्चन तो आप उधर जो है बीस से ऊपर आप जो सही करके आ रहे हैं तो आप एकदम अपने आप में आप टाइट होके आइएगा, है ना। तो ये सब है, तो अच्छा से तैयारी करते रहिए और जो है ईमानदारी से तैयारी करिएगा, आपको जो सफलता अवश्य मिलेगी। और आपके सफलता में और हम कंटिन्यू आपका जो है जीके जीएस करंट अफेयर्स का और जो भी ये इन्फॉर्मेशन हो आपको हमेशा देते रहेंगे, जो आपके सफलता में कुछ हेल्प हो सके। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।